नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में बहत्तर प्रस्तावों पर लगी मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में Ranchi के प्रोजेक्ट भवन में बुधवार को Jharkhand कैबिनेट की बैठक हुई। इस बैठक में कुल बहत्तर प्रस्तावों पर मुहर लगाई गई। इसके तहत उत्पाद विभाग की चार नई उत्पाद नीतियां की स्वीकृति प्रदान की गई। अब राज्य में पांच कुल गोदाम होंगे। वहीं जेएसबीसीएल शराब का कारोबार करेगा। इसके अलावा उद्योग विभाग की दो नीतियों में संशोधन, कुर्मी को कुर्मी कुड़मी जाति में शामिल करने के प्रस्ताव समेत अन्य प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। इधर नई उत्पाद नीति एक माह में प्रभावी होगी। सरहुल और रामनवमी को लेकर जारी हुआ गाइडलाइन। Jharkhand की Hemant सरकार ने सरहुल और रामनवमी शोभा यात्रा समेत अन्य धार्मिक जुलूस निकाले जाने को लेकर गाइडलाइन जारी की है। इसके तहत एक जुलूस में सौ लोगों को शामिल होने की छूट दी गई है। साथ ही जुलूस के दौरान म्यूजिक या डीजे बजाने पर रोक लगाई गई है। इसके अलावा धार्मिक जुलूस शाम छः बजे तक ही निकाले जाएंगे। इस संबंध में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने गाइडलाइन जारी की है। बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण दो साल बाद Jharkhand में सरहुल और रामनवमी की शोभा यात्रा निकाले जाने की अनुमति राज्य सरकार ने दी है। इसको लेकर मंगलवार को सीएम Hemant सोरेन ने हरी झंडी दे दी थी। वहीं बुधवार को एसओपी भी जारी हो गया। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के हस्ताक्षर से जारी हुई गाइडलाइन में मास्क और सैनिटाइजर का उपयोग करते हुए जुलूस में शामिल लोगों की संख्या पर दिशा निर्देश दिए हैं। नौवीं कक्षा के छात्रों को मुफ्त मिलेगी डिक्शनरी और सामान्य ज्ञान की पुस्तकें। राज्य के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले नौवीं कक्षा के विद्यार्थियों को अनिवार्य पुस्तकों के अलावा विशेष पुस्तकें भी उपलब्ध कराई जाएगी। इन विशेष पुस्तकों में डिक्शनरी, एटलस, सामान्य ज्ञान और अंग्रेजी ग्रामर की पुस्तकें शामिल हैं। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इससे संबंधित स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस प्रस्ताव पर अब कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। इस योजना का लाभ सभी श्रेणी के विद्यार्थियों को मिलेगा। बता दें, सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के बहुआयामी विकास को लेकर राज्य सरकार ने ये पुस्तक के उपलब्ध कराने का यह निर्णय लिया है। इससे विद्यार्थियों के शैक्षणिक स्तर को बेहतर बनाने के अलावा प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु तैयार करने में मदद मिलेगी। पैन आधार लिंक का आज आखिरी दिन। पैन को अपने आधार से जोड़ने के लिए आज आखिरी दिन बचा है। आप 31 मार्च की इस समय सीमा में पैन आधार लिंक नहीं करते तो मुश्किलें बढ़ेगी। आपको आज पैन को अपने आधार नंबर से जोड़ना ही होगा। इससे पहले केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी ने आधार और पैन को जोड़ने की समय सीमा बढ़ाई है, लेकिन अब यह स्पष्ट कर दिया गया है कि अब की बार पैन आधार लिंक करना अनिवार्य है। बता दें, सीबीडीटी ने कहा है कि केंद्र सरकार ने आयकर अधिनियम के तहत 31 मार्च तक समय सीमा बढ़ाने का फैसला लिया है। पैन को आधार से जोड़ने के लिए 31 मार्च 2022 डेडलाइन तय कर दी गई है।
कृषक मित्रों के मानदेय को लेकर मुख्यमंत्री ने दी सैद्धांतिक सहमति। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ कृषक मित्र महासंघ के तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल की बुधवार को बातचीत हुई। इस बातचीत में कृषक मित्र महासंघ ने अपनी समस्याओं से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को अवगत कराया। सीएम सोरेन ने कृषक मित्र महासंघ को आश्वस्त किया है कि उनकी मांगों पर गंभीरतापूर्वक विचार किया जाएगा। इस बातचीत में सरकार की ओर से कृषि मंत्री बादल के अलावा शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो, महिला समाज कल्याण व बाल विकास मंत्री जोबा मांझी, पेयजल स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर, विधायक सुदिव्य कुमार सोनू, इरफान अंसारी, ममता देवी और दीपिका पांडे भी साथ रहे। स्थानीय नियोजन नीति को लेकर Ranchi में 17 से 19 अप्रैल को चिंतन शिविर। स्टेट गेस्ट हाउस में बुधवार को Jharkhand भाषा खतियानी आंदोलन समन्वय समिति की बैठक हुई। अध्यक्षता पूर्व विधायक सूर्य सिंह बेसरा ने की। निर्णय लिया गया कि झारखंडी भाषा खतियान नीति निर्धारण को लेकर Ranchi में 17 से 19 अप्रैल तक चिंतन मंथन शिविर आयोजित होगा। शिविर में Jharkhand के आंदोलनकारियों को आमंत्रित किया जाएगा। इसके अलावा Jharkhand साहित्य समिति का गठन किया जाएगा, जिसमें नौ जनजातियों, श्रेणियों, भाषाओं को शामिल किया जाएगा। सहमति बनी कि शिविर में Jharkhand परामर्शदात्री परिषद का गठन करते हुए इसमें Jharkhand के पूर्व आईएएस, आईपीएस, अधिवक्ता, प्रोफेसर व बुद्धिजीवियों को शामिल किया जाएगा। Jharkhand में 45 लाख परिवार को जून से मिलेगा एक रुपये किलो फोर्टिफाइड चावल। कुपोषण मुक्त राज्य बनाने के लिए Jharkhand की बड़ी आबादी को अब जून माह से एक रुपये किलो फोर्टिफाइड चावल देने की तैयारी की जा रही है। Jharkhand के उन्नीस जिलों में इस योजना को शुरू किया जाएगा। अभी पायलट प्रोजेक्ट के तहत जमशेदपुर के दो प्रखंड, धालभूमगढ़ और चाकुलिया में यह योजना चल रही है। इसकी सफलता के बाद अब केंद्र सरकार की ओर से इस योजना को उन जिलों में शुरू किया जाना है जहां घनी आबादी है। बता दें, इन जिलों में Ranchi सहित गढ़वा, चतरा, गिरिडीह, गोड्डा, साहेबगंज, पाकुड़, बोकारो, लोहरदगा, पूर्वी सिंहभूम, पलामू, लातेहार, हजारीबाग, रामगढ़, dumka, खूंटी, गुमला, सिमडेगा, पश्चिम सिंहभूम शामिल हैं। पहली बार आंगनबाड़ी केंद्रों के बच्चों को भी यह चावल उपलब्ध कराया जाएगा। बच्चों के शैक्षणिक नुकसान को लेकर 5 अप्रैल को अहम बैठक। कोरोना के कारण लगभग दो साल तक स्कूलों के बंद रहने के कारण बच्चों के हुए शैक्षणिक नुकसान को लेकर सरकार चिंतित है। Jharkhand सरकार एक ओर शैक्षणिक नुकसान के आकलन को लेकर आवश्यक कवायद कर रही है, वहीं नुकसान की भरपाई को लेकर उठाए जाने वाले कदम को लेकर मंथन चल रहा है। इसी कड़ी में राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने 5 अप्रैल को पदाधिकारियों की अहम बैठक बुलाई है, जिसमें बच्चों के हुए शैक्षणिक नुकसान की भरपाई को लेकर आवश्यक निर्णय लिए जाएंगे।
बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने बच्चों के शैक्षणिक नुकसान की भरपाई के लिए छह प्रस्ताव तैयार किए हैं, जिस पर उक्त बैठक में निर्णय हो सकता है। प्रस्ताव के अनुसार बच्चों की छुट्टी हुई पढ़ाई की भरपाई के लिए अतिरिक्त कक्षाएं ली जा सकती है और इसमें आंगनबाड़ी सेविका को लगाया जा सकता है। Jharkhand नियोजन नीति लटका, हाई कोर्ट में याचिका दाखिल। जेएसएससी नियुक्ति के लिए बनी नई नियमावली के खिलाफ Jharkhand हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। प्रार्थी रसीम कुमारी की ओर से अधिवक्ता कुमार हर्ष ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया है कि जेएसएससी की नई नियमावली के तहत दसवीं और बारहवीं की परीक्षा राज्य के संस्थान से उत्तीर्ण करना अनिवार्य है। प्रार्थी राज्य की मूल निवासी है और उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान भी है, लेकिन उन्होंने बारहवीं की परीक्षा राज्य के बाहर के संस्थान से उत्तीर्ण किया है। ऐसे में नई नियमावली के तहत प्रार्थी नियुक्ति के लिए आवेदन नहीं दे पा रही है। Jharkhand में कोरोना के सात नए केस मिले हैं, जबकि सात मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या पचासी है। भारत में बारह सौ तैंतीस नए केस मिले हैं, जबकि अठारह सौ छिहत्तर मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या तीस हज़ार छः सौ उनतीस है। Jharkhand पंचायत चुनाव जून के पहले सप्ताह में चुनाव। Jharkhand में पंचायत चुनाव जून के पहले सप्ताह में करा लिए जाएंगे। इस चुनाव की अधिसूचना अप्रैल के दूसरे सप्ताह में जारी हो जाएगी। सरकार के ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने बातचीत में इसका खुलासा किया है। उन्होंने कहा कि अधिसूचना जारी होने के 45 दिनों के भीतर पंचायत चुनाव की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। मंत्री ने कहा कि पंचायत चुनाव को लेकर चुनाव आयोग को सरकार ने सभी जानकारी से अवगत करा दिया है। आयोग अपनी ओर से चुनाव की तैयारी में जुटा हुआ है। उल्लेखनीय है कि पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने पहले भी कहा था कि विधानसभा के बजट सत्र के बाद पंचायत चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। जेईई मेंस परीक्षा रद्द को लेकर ट्विटर पर सक्रिय। इस बार संयुक्त प्रवेश परीक्षा जेईई मेंस 2022 के लिए प्रक्रिया 31 मार्च को समाप्त हो जा रही है। इस बीच छात्रों का एक वर्ग जेईई मेंस 2022 को रद्द कराने को लेकर ट्विटर पर बेहद सक्रिय हो गया है। छात्रों को चार के बदले इस बार दिए जा रहे सिर्फ दो मौके पर भी आपत्ति है। छात्र या तो चार मौके देने या फिर जेईई मेंस 2022 को रद्द करने की मांग कर रहे हैं। छठी जेपीएससी पीटी के बाद सरकार के संकल्प को चुनौती देने वाली याचिका रद्द। छठी जेपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा के बाद सरकार की ओर से जारी संकल्प को चुनौती देने वाली याचिका Jharkhand हाईकोर्ट ने रद्द कर दी है। राहुल कुमार ने यह याचिका दायर कर 19 अप्रैल 2017 के राज्य सरकार की ओर से जारी उस संकल्प को रद्द करने का आग्रह किया था, जिससे प्रारंभिक परीक्षा में पास हुए इक्यावन सौ अड़तीस अभ्यर्थियों की संख्या बढ़कर इकसठ सौ तीन हो गई।
प्रार्थी का कहना था कि प्रारंभिक परीक्षा में निर्धारित सीटें के पंद्रह गुना अभ्यर्थियों का परिणाम निकालने का नियम है, लेकिन सरकार के संकल्प से पंद्रह गुना से नौ सौ पैंसठ अधिक अभ्यर्थी शामिल हो गए। इस कारण संकल्प रद्द कर दिया जाना चाहिए। राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में गोड्डा और खूंटी का बेहतर जल प्रबंधन। जल संरक्षण को लेकर घोषित राष्ट्रीय जल पुरस्कारों में Jharkhand ने भी अपना परचम लहरा दिया है। Jharkhand के गोड्डा जिले को पूर्वी क्षेत्र में दूसरे सर्वश्रेष्ठ जिला का राष्ट्रीय जल पुरस्कार मिला है। वहीं पूर्वी क्षेत्र के गांवों की श्रेणी में खूंटी जिले के कारा प्रखंड के गुनी गांव को तीसरा स्थान मिला है। बता दें, नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के गोड्डा जिले के उपायुक्त भोर सिंह यादव एवं अनुमंडल पदाधिकारी ऋतुराज को सम्मानित किया। बंधु तिर्की के बाद विधायक भानु प्रताप और कमलेश पर लटक सकता है तलवार। Jharkhand के दो और वर्तमान विधायकों भानु प्रताप शाही और कमलेश सिंह के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में सीबीआई व ईडी कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। बंधु तिर्की के बाद अब दोनों विधायकों पर फैसले की तलवार लटक रही है। इतना ही नहीं, पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा पर भी सीबीआई व ईडी की कोर्ट में मुकदमा लंबित है। गिरिडीह की कपिलो पंचायत पर बनेगी डॉक्यूमेंट्री। Jharkhand के पंचायतों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, गिरिडीह जिले के बिरनी प्रखंड की कपिलो पंचायत राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बना चुकी है। पंचायत को रोल मॉडल बनाने की वजह से जल्द ही कपिलो पंचायत की महिला मुखिया इंदु देवी पर्दे पर नजर आएंगी। आदर्श पंचायत बनाकर राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान स्थापित करने में कायम रही कपिलो पंचायत पर डॉक्यूमेंट्री बन रहा है। इसके लिए बाकायदा दिल्ली से आई टीम ने पंचायत में किए गए कार्यों को ड्रोन कैमरे में कैद किया है। सीएम Hemant को जान से मारने की धमकी देने वाला कभी पकड़ा नहीं जा सकता। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जान से मारने की धमकी देने वाला अब कभी भी पकड़ा नहीं जा सकता। इसकी बड़ी वजह यह है कि जान से मारने की धमकी जिस मेल से दी गई थी उसका सर्वर जर्मनी और स्विट्जरलैंड में मिला था। जांच के क्रम में इंटरपोल के जरिए जर्मनी सरकार ने सर्वर डाटा उपलब्ध नहीं होने का हवाला दिया है। इससे इस मामले में अब अपराधी को पकड़ पाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो गया है। बता दें, साल 2020 के जुलाई महीने में सीएम हेमंत सोरेन को जान से मारने की धमकी ईमेल से मिली थी। इंटर की उत्तर पुस्तिका पैकिंग में बड़ी गड़बड़ी आई सामने। Jharkhand के रामगढ़ जिले में जैक की इंटरमीडिएट परीक्षा की उत्तर पुस्तिका पैकिंग में भारी गड़बड़ी का मामला सामने आया है। मामला सामने आते ही जिले के 18 केंद्राध्यक्षों से जिला शिक्षा पदाधिकारी ने स्पष्टीकरण मांगते हुए उपायुक्त व एसडीओ को मामले की जानकारी दी है। बताया जाता है कि शनिवार को द्वितीय पाली में इंटर की elective language compulsory and additional language विषय की परीक्षा थी। परीक्षा के बाद हर दिन की तरह कोषागार में उत्तर पुस्तिका जमा कर दी गई। बाद में मिलान के समय ध्यान जाने पर अफरा तफरी मच गई, क्योंकि सहायक केंद्राधीक्षक या शिक्षक के स्थान पर लिपिक व आदेश पालक कोषागार में उत्तर पुस्तिकाएं जमा करा आए थे। Ranchi के 28 मंदिरों के पंडित पुजारी समेत 240 साधु संतों ने देखी कश्मीर फाइल। फन सिनेमा में राजधानी Ranchi के 28 मंदिरों के पंडित पुजारी, पाहन, बैदा, महंत और संत सहित लगभग 240 से अधिक लोगों ने बुधवार को कश्मीर फाइल फिल्म देखी। फिल्म को देखने की व्यवस्था अजय कुमार सिंह ने की थी। फिल्म देखने के पहले तपोवन मंदिर परिसर में बड़ी संख्या में लोग उपस्थित हुए। Ranchi के विधायक सीपी सिंह, महानगर संचालक पवन मंत्री मौजूद थे। प्रारंभिक शिक्षकों को ग्रेड दो में प्रोन्नति देने की मंजूरी। जिला शिक्षा स्थापना दिवस की बुधवार को हुई बैठक में प्रारंभिक शिक्षकों के ग्रेड वन से ग्रेड दो में योग्य शिक्षकों को कॉलबद्ध प्रोन्नति देने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी गई। बैठक में विभागीय आदेश के आलोक में पूर्व में ग्रेड चार में प्रोन्नत शिक्षकों की प्रोन्नति की तिथि परिवर्तन करने के संबंध में समिति ने विचार किया। तय किया गया कि संबंधित सूची प्रकाशित करते हुए पंद्रह दिनों के अंदर आपत्ति की मांग की जाए। सूची तैयार करते हुए समिति की अगली बैठक में प्रस्ताव रखा जाए। बैठक में बर्खास्त सहायक शिक्षक राजबल्लभ मालाकार उत्क्रमिक मध्य विद्यालय बेतांगी बुढ़मू के योगदान के संबंध में आवेदन को अस्वीकृत किए जाने से संबंधित आदेश का अनुमोदन करने का निर्णय समिति द्वारा लिया गया। रिम्स की गोल्ड मेडलिस्ट डॉक्टर अर्चना ने राजस्थान में की सुसाइड। रिम्स की gold medallist doctor Archana Sharma ने राजस्थान के सौदा में आत्महत्या कर ली। वह राजस्थान के सौदा स्थित आनंद हॉस्पिटल में स्त्री रोग विशेषज्ञ के रूप में कार्यरत थी। अस्पताल में प्रसव के दौरान 28 मार्च को एक प्रसूता की मौत हो गई थी, जिसके बाद मृत महिला के परिजनों ने डॉक्टर अर्चना और उनके पति पर हत्या का मुकदमा दर्ज कराया था। इसके बाद से ही डॉक्टर अर्चना काफ़ी डिप्रेशन में आ गई थी। घटना के अगले दिन ही उन्होंने अस्पताल के एक कमरे में फांसी लगाकर सुसाइड कर ली। राज्यसभा ने भोक्ता समुदाय को एसटी में शामिल करने संबंधित विधेयक को दी मंजूरी। राज्यसभा ने बुधवार को Jharkhand में भोक्ता समुदाय को अनुसूचित जाति की सूची से हटाकर अनुसूचित जनजाति सूची में डालने तथा कुछ अन्य समुदायों को एसटी सूची में शामिल करने से संबंधित विधेयक को मंजूरी दे दी है।
उच्च सदन ने केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा पेश किए गए संविधान आदेश विधेयक 2022 को चर्चा के बाद ध्वनि मत से पारित कर दिया। इससे पहले विधेयक पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए मुंडा ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार जनजातीय वर्ग के मुद्दों पर संवेदनशीलता के साथ काम कर रही है। गलत तरीके से अंत्योदय योजना का लाभ उठाने वाले dumka के एक लाभुक से प्रशासन वसूलेगा एक लाख रुपए। संपन्न व्यक्ति द्वारा गरीबों के नाम मिलने वाले राशन का उठाव करने वाले एक शख्स से अब लगभग एक लाख रुपए की वसूली होगी। सप्ताह भर के अंदर इस राशि को सरकारी खाते में जमा नहीं कराने पर उसके खिलाफ प्राथमिकी भी दर्ज कराई जाएगी। बता दें, बुधवार को राशन कार्ड संबंधी शिकायत प्राप्त होने पर dumka के प्रखंड विकास पदाधिकारी राजेश कुमार सिन्हा ने मुंडभंगा पंचायत अंतर्गत चिरूडी गांव में निरीक्षण करने पहुंचे थे। निरीक्षण के क्रम में पाया गया कि चिरूडी गांव के रहने वाले शमसू हक पिता अब्बास अली द्वारा अंत्योदय राशन कार्ड के माध्यम से गलत तरीके से राशन का उठाव किया जा रहा है। बमरा रेल ट्रैक जाम होने के कारण घंटों फंसे उत्कल एक्सप्रेस के यात्रियों ने किया हंगामा। दक्षिण पूर्व रेलवे अंतर्गत चक्रधरपुर रेल मंडल के बामरा रेलवे स्टेशन में रेल चक्का जाम होने से मुंबई हावड़ा मुख्य रेल मार्ग पर रेल यातायात पूरी तरह प्रभावित रही। मुंबई और हावड़ा से चलने वाली दर्जनों ट्रेनों पर इसका असर पड़ा। विभिन्न स्टेशनों पर यात्रियों ट्रेनों के होने के कारण रेल मार्ग की लाइनें जाम हो गई। रेलवे लाइनों में एक के पीछे दूसरी यात्री ट्रेनों की कतार लग गई। रेलवे को ट्रेनों को सुरक्षित एवं सुविधाजनक स्टेशनों में हजारों यात्रियों को भेजना मुश्किल हो गया। बता दें, हावड़ा और मुंबई दोनों ओर की ट्रेनें चक्रधरपुर रेल मंडल में आकर फंस गई। टाटा सिडनी, चक्रधरपुर, राउरकेला और झारसुगुड़ा स्टेशन पर जाम का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा। एक अप्रैल से जेआरजी बैंक के नाम से जाना जाएगा ग्रामीण बैंक। एक अप्रैल से Jharkhand राज्य ग्रामीण बैंक अब जेआरजी बैंक के नाम से जाना जाएगा। बैंक के चौथे स्थापना दिवस के दिन से इसका नाम बदल जाएगा। दरअसल बैंक की ओर से यह बदलाव शहरी क्षेत्र में अपनी पहचान बढ़ाने के उद्देश्य से किया जा रहा है। बुधवार को कचहरी चौक स्थित प्रधान कार्यालय में बैंक के अध्यक्ष पीयूष भट्ट ने इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि ग्रामीण बैंक वॉल्यूम व शाखा के मामले में Jharkhand में तीसरे नंबर पर है, लेकिन अभी भी शहरी क्षेत्र में हमारी उतनी पहचान नहीं है। वहीं शुक्रवार से सूबे के सभी 24 जिलों में ग्रामीण बैंक बैंक ऑन व्हील अभियान की शुरुआत करेगा। इसके तहत आठ वाहनों को रवाना किया जाएगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.